दोस्तों जैसे ही RCB की टीम ने हैदरवाद टीम को बुड़ी तरीके से हराया RCB के फैंस में बड़ा सवाल आने लगा है क्या यहाँ से भी RCB की टीम IPL के प्लेयोप में पहुँच सकती है तो इसका सीधा सिंपल जबाब है YES 100% पहुँच सकती है अखरकार आप भी RCB के बहुत बड़े फैंनों समझना चाहते हो क्या है वो पूरा गड़त जिससे RCB की टीम आप प्लेयोप में पहुँचेगी इस वीडियो को एक लाइक करिए चेनल को स्ब्सक्राइब के लिए बाल आकान दवाईए और लुटी पेकेसन पे क्लिक करना बलकुर न भूल है दोस्तो आई पेल 2024 की पॉइंच टेवल में नमबर वन पे रायस्तान की टीम है जिसने आठ मैंसे साथ मुकाबले जीती है और बाकी के बचे छे मुकाबलों मैंसे रायस्तान की टीम अगर चार मुकाबले हार जाती है और केवल दो मुकाबले ही जीत पाती है तो रायस्तान टीम के 18 पॉइंट हो जाएंगी तो वहीं केकार की टीम बाकी के बचे अपने साथ मैंसे तीन मुकाबले जीत जाती है और चार मुकाबले हार जाती है तो KKR तीम के फिर 16 points हो जाएंगी और वहीं हैदरवात की team बाकी के बच्चे अपने 6-4 मैंसे कम से कम दोस्तों 3 मैं चारती है और 3 मुकाबले जीती है तो इसके भी 16 point हो जाएंगे और वही RCB की टीम बाकी के वच्चे अपने 5 मैं से 5 मुकाबले अगर दोस्तों जीत जाएगी तो उसके 14 पोइंट हो जाएगी मार दोस्तों RCB टीम को ये 5 मैं से 5 मुकाबले बड़े मारजन से जीतने होंगे नेट रन रेट को बहतर करना होगा और फिर 14 पोइंट के साथ RCB की टीम प्ले आफ के लिए क्वालिफाई कर सकती है